साल 2009 में स्टार प्लस पर प्रसारित किया गया सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है तो आपने जरूर देखा होगा जिसकी कहानी के साथ साथ इस सीरियल में नजर आए दमदार कलाकारों ने भी अपने दमदार अदाकारी से इस सीरियल को सूपर हिट बनाया है उनी कलाकारों में से एक कलाकार हैं अभिनितरी कांची सिंग जिन्होंने इस सीरिल में नायरा की बहन का किरदार निभाया था और अपने इस किरदार से खोब पॉपलरिटी हासिल की थी जहां ये इस सीरिल में सबसे अच्छे से बात करती थी और सब के सुक दुख में साथ खड़ी रहती थी वहीं ये अपनी असल जिंदगी में भी सेम ऐसी ही है ये सबसे हसकर बाते करती हैं और सबको अपना मानती है लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि सबसे अच्छा रिष्टा रखने वाली अभिनेत्री कांची सिंग एक शक्स से बेहधी जादा नफरत करती हैं। तो आखरकार कौन है वो शक्स जिन्होंने इनको इतना हर्ट कर दिया कि ये उनसे नफरत कर बैठी हैं अगर आप भी उस शक्स से मिलना चाहते हैं और जानना चाहते हैं इन सभी सवालों की जवाब तो हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रहिए साथ ही अपनी फेवरेट अभिनेतरी कांची सिंग के लिए आप हमारी इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और प्यार हो गया ये रिष्टा क्या कहलाता है और ससुराल सिमर का जैसे कई सूपर हिट सीरिल्स में अभिनेतरी कांची सिंग ने शांदार अभिने प्रदर्शन करके अपने एक्टिं इंडॉस्ट्री के मशूर अभिनेता रोहन महरा है जी हाँ रोहन महरा ही वो शक्स हैं जिन से ये बेहधी जादा नफरत करती हैं इतनी नफरत कि ये उनकी शकल तक देखना पसंद नहीं करती आये अब बात करते हैं कि ये उनसे इतनी नफरत क्यों करती हैं तो दर असल बा साथ एक सीरल में काम करने के दरान यह दोनों एक दूसरे के दोस्त बन गए थे धीरे-धीरे इनकी इस दोस्ती प्यार में भी बदल गई थी जिसके बाद इन्होंने एक दूसरे को डेट करना शुरू कर दिया था नहीं यह दोनों अपना फ्री टाइम भी एक दूसरे के साथ spend करने लगे थे पर कांची सिंग को date करने के दरान रोहन महरा अपनी ex-girlfriend युक्ती कपूर से भी बात किया करते थे और जब इस बारे में कांची सिंग को पता चला तो वो रोहन से काफी नाराज हो गई जिसके बाद इन दोनों की बीच इसी topic को लेकर क अई घंटों तक बहस चलती रही और इसी दोरान रोहन महरा ने कांची से ये तक कह दिया कि मैं आज भी युक्ती से प्यार करता हूं ये बात सुनने की बाद कांची सिंग को उनसे नफरत हो गई और आज ये उनसे इतनी नफरत करती हैं कि ये उनकी शकल तक देखना साथी टीवी जगत से जुड़ी ऐसी और मज़िदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले